फटाफट से ट्राई करते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए चलिए देखते हैं। कहता है mister X on a residential house which purchase by him 1998। Sir 2 lakh रुपए का एक घर खरीदा, 2 लाख का। द एफ एम वी दे रखा है, fair market value the house आपका 20 लाख का। The house is sold by him, घर को बेचा गया 2021 में फॉर आपका कंसिडरेशन ये 74 लाख 5,000 का। The brokerage other expenses transfer 20,000, पिछले क्वेश्चन में परसेंटेज था, यहाँ पे क्वेश्चन में ये दे दिया। The dues date of the furnishing return 31, ठीक है सर, ये पहले से पता होता है कि जिस साल हमें income tax रिटर्न फाइल करना होता है वो हमेशा एंड डेज होता है, जो कि गिवन था। कहता है ही purchase a new residential house 2022, तो सर पहले ही खरीद लिया, 2 साल का वक्त मिलता है लेकिन पहले ही खरीद लिया, कितने का खरीदा तो एग्जेम्पशन मिलेगा। एंड इन्वेस्ट 5 लाख रुपए in capital gain account, sir 5 lakh रुपए कैपिटल गेन अकाउंट में भी डाला है इसने। एंड कहता है स्कीम में कब डाला इसने, 29/7 को, और 1 लाख रुपए फिर से डाला 1/8 को। हैड परचेज सम ज्वेलरी, इसने एक ज्वेलरी खरीदा इन 2001 और दो ढाई लाख का, 1 मार्च को ही सोल्ड, इसने बेच दिया। यानी सवाल सर दो जगह घूम गया, ये एक प्रॉपर्टी के ऊपर आ गया, एक ज्वेलरी के ऊपर आ गया, ठीक है ना। Sir compute the capital gain, और कैपिटल गेन आपको निकाल के देना है। चलिए एक एक करके सवाल करते हैं। पहले मैं प्रॉपर्टी की बात कर लेता हूं, पहले मैं प्रॉपर्टी की बात कर लेता हूं। Sir sale consideration, sir sale कितने का किया है इसने, सेल किया इसने 74, less selling expense minus करके आ गया। एनएससी माइनस, अब ध्यान से पढ़िएगा सवाल को, कहता है द ब्रोकरेज भी पेड कर दिया इसने, द ड्यू रिटर्न फाइलिंग तो दे दिया, ही purchase a new residential house, एक नया रेजिडेंशियल हाउस इसने खरीद लिया पांच लाख का, यानी मैं लिखता जाता हूं सर चौदह पांच दो हजार बाईस के अंदर इसने एक घर खरीदा दैट इज फाइव लाख का, ही इन्वेस्ट फाइव लाख, इसने इन्वेस्ट भी किया है सर, सर इन्वेस्ट किया है कितने का, पांच लाख का, जो कि बिफोर रिटर्न है, रिटर्न फाइल करने से पहले, तो ये भी एग्जेम्पशन मिलेगा, ये भी एग्जेम्पशन मिलेगा। आगे कहता है ये एक लाख रुपए ऑन एक एक दो हजार बाईस को, एक आठ दो हजार बाईस, सर एक और इन्वेस्टमेंट किया इसने, वो किया इसने एक लाख का, वो एक आठ दो हजार बाईस, यानी जो investment total capital gain deposit में किया है ना इसने, टोटल छह लाख की है, जिसमें से एक पांच लाख रुपए वाला हिस्सा रिटर्न फाइल करने से पहले है और एक लाख रिटर्न फाइल करने के बाद, तो जो रिटर्न फाइल करने के बाद है उसका तो एग्जेम्पशन नहीं मिल सकता सर। आगे कहता है कि he had purchase some jewellery दो हज़ार दो और एक में, तो सर यहां से सवाल ना बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है सर, कभी ज्वेलरी खरीदा था और मार्च में उसने बेचा है दो हज़ार बाईस में, और एंड एक मार्च दो हज़ार बाईस में ही सोल्ड द ज्वेलरी, इतने रुपए का बेच दिया इसने, ठीक है sir. Compute the capital gain for the assessment year जो भी दे रखा है रेलेवेंट कॉस्ट, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के लिए सर लिया जाएगा बीस लाख और डिवाइडेड बाय सौ इंटू में तीन सौ सत्रह, सर इंप्रूवमेंट लगा ही नहीं, तो करिए बताइए क्या आता है, forty thousand, sixty three lakh forty thousand, ये आ जाएगा L T C G. Sir मैं बड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूं, आपने नहीं लिखना, आपने पूरा लिखना है, long term capital gain ten lakh forty. Sir section fifty four के अंदर एग्जेम्पशन मिलेगा सर, एक तो घर खरीदा वो तो पूरा मिल जाएगा सर, इसमें कोई दो राय नहीं है। दूसरा फिफ्टी फोर में किसका इन्वेस्टमेंट जो किया है, लेकिन सर फिफ्टी फोर तभी एक्टिव रहेगा, मान लो इसने पैसे तो जमा कर दिए उसमें पांच लाख, अगले साल उसने निकाल के ज्वेलरी खरीद लिया हो तो, तो एग्जेम्पशन अगले साल क्या हो जाएगा, वेव ऑफ हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। तो सर पांच लाख ये भी मिल जाएगा, लेकिन जो इन्वेस्टमेंट इसने फिफ्टी फोर में एक और किया है लेकिन एक आठ को किया है, ये इन्वेस्टमेंट नहीं मिलेगा सर।
सर ये जो बातें हैं ना जो मैं बता रहा हूं, इस बातों को नोट के फॉर्म में आपको क्वेश्चन पेपर में लिखना है। मैं मानता हूं आपको पता है सर इसका नहीं मिलेगा, आपने सवाल भी कर दिया, आंसर बिल्कुल ठीक है, लेकिन एग्जामिनर को कैसे पता चलेगा? तो आपको लिखना पड़ेगा कि ये वाला इन्वेस्टमेंट सबसे पहले तो 54 का आपको देना पड़ेगा नोट, फिर ये इन्वेस्टमेंट बिफोर रिटर्न फाइल से किया है तो एग्जेम्पशन अवेलेबल है, और ये रिटर्न फाइल के बाद किया है तो इसलिए एग्जेम्पशन अवेलेबल, पूरी बातें बताना होगा। तो टैक्सेबल capital gain इसका ये आ गया। अब आगे बात कहता है सर इसने ज्वेलरी खरीदा, ज्वेलरी कब खरीदा सर इसने? इसने खरीदा था 2001 और 2 के अंदर। कितने का खरीदा था सर? 2.5 लाख का। तो मैं इधर सीधा सीधा निकाल ही देता हूं। सर सेल, ज्वेलरी की बात करते हैं, सेल, तो सर कितने का इसने सबसे पहले बेचा जो है इसने, यहां कोई सेलिंग एक्सपेंस है नहीं, minus C O I sorry C O A 2.5 lakh. Sir कब का लगेगा इंडेक्सेशन, कौन से टाइम का लगेगा इंडेक्सेशन, कब खरीदा था? एक और एक और दो का दे रखा है 100, और वैसे भी हमें पता ही है कि इसका क्या होता है। और बेचा कब है? 22 में, 21 22 तो 317 ही है, बताइए। हाँ 7.5 लाख कुछ आएगा ना, सेवन नाइन, बताइए वन एट। सर सवाल में क्वेश्चन में कहता है कंप्यूट capital gain, 90 भी है तो बहुत ज्यादा लॉस आ गया। कहता है कंप्यूट capital gain, तो अब यहां तक पहले बताइए आपको क्लियर है, एक जगह आपका गेन आ रहा है, एक जगह आपका लॉस आ रहा है, ध्यान देना ये क्या है कैपिटल। तो आपसे अगर capital gain का सवाल पूछा जा रहा है तो आप नेट करके बताएंगे। यहां पे मैंने बाकी ये ना इसी फॉर्मेट के नीचे हो सकता था, जैसे कि मैंने 10 ईयर में सॉल्यूशन किया हुआ है, इसी फॉर्मेट के नीचे हो सकता था, बट मैंने क्या करा है थोड़ा अलग कर दिया। अब एक निकालेंगे आप टोटल capital gain, तो जो हाउस से है वो प्रॉफिट है आपका, और माइनस कर देंगे लेस लॉस, सर लॉस 184, अभी भी लॉस बच जाएगा कितने का, 1, सर ये लॉस। अब देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे। एक इसके नोट बने 54 सेक्शन का, एक इन्वेस्टमेंट का नोट बना, एक ये लॉस। अब जब ये वाला पॉइंट आएगा, एक यहाँ पे और लॉस का पॉइंट बनेगा कि ये वाला लॉस 139,490 रुपीस का जो आया है ये नेक्स्ट ईयर में सेट ऑफ होगा। सेट ऑफ का मतलब अगर अगले साल हमने फिर से प्रॉफिट कमाया तो उस प्रॉफिट को हम रिड्यूस कर देंगे। सपोज करो अगले साल आपने 2 लाख का capital gain किया है तो ये 1,39,490 रुपए उसमें से माइनस कर दिए जाएंगे और बैलेंस पे आप टैक्स दोगे। ये नोट में डालना है कि balance will be carry forward for next year के लिए आपको कैरी फॉरवर्ड करना है। तो ये सारे नोट लिखोगे ना तब जाके आप उम्मीद करना कि आपके पूरे मार्क्स मिलेंगे। बच्चे क्या करते हैं गलती एग्जाम के अंदर, मैंने कई बार देखा है, वो फटाफट क्वेश्चन करेंगे, अरे आंसर मैच बिल्कुल ठीक है, और इतना आंसर करके सिर्फ ये 2 पॉइंट करके सोचते हैं कि हमारे फुल मार्क्स मिल जाएंगे। नहीं, इनके तो मार्क्स के साथ साथ इनके भी मार्क्स हैं, आपके नोट जो डालोगे उस नोट के भी मार्क्स होंगे। income tax में ध्यान रखना, पेपर आंसर बहुत छोटा होता है लेकिन नोट बड़े बन जाते हैं। इसको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करना है आपने। नोट विशाल मैंने 10 ईयर के अंदर डाले हुए हैं, हर क्वेश्चन में आप देख सकते हो, सेम नोट रहेगा, मैं दिखा भी दूंगा। कह रहे हैं वॉइस नहीं आ रही, आ रही है मेरे पास तो। कैरी फॉरवर्ड वाला मैंने ये बताया, वैसे तो कैरी फॉरवर्ड एक चैप्टर है कि जैसे कि सपोज करो अभी भी ये लॉस बचा हुआ है, अगले साल आपकी कमाई हुई 1.5 लाख की, तो 1.5 लाख पे टैक्स नहीं भरोगे अगले साल। पहले ये जो पुराना आपका लॉस है उसमें से पहले माइनस कर लोगे। अब जैसे बैलेंस बचेगा, जैसे एक चालीस मान लो तो 10 बचा ना बैलेंस, दस हजार, आ, चार, पाँच सौ दस बचा, तो 10,510 पे आपको टैक्स देना पड़ेगा बैलेंस पे। डिफरेंस मैंने गलत लिया हो सकता है, आप देख लीजिएगा वो। अगले क्वेश्चन पे चले, चलिए एक और क्वेश्चन।